hi friends, चलिए मैं आज आपको दिखा रहा हूं कि Driver transformer और ड्राइवर ट्रांजिस्टर का कनेक्शन कैसे होना चाहिए। सबसे पहले आप देखिए Driver transformer, ये छोटा सा ट्रांसफार्मर होता है। इसका काम होता है कि बस जो पावर ट्रांजिस्टर होता है जैसे कि 3773 उसको चलाना। जैसा कि आप जानते हैं पावर ट्रांजिस्टर के रूप में हम अधिकतर 150 वाट से कम जितने भी एम्पलीफायर होते हैं उसमें कंपनियां 3055 यूज करती हैं। आप देख सकते हैं ये 3055, ये सब 3055 लोकल है। मैं ओरिजिनल 3055 आपको दिखाता हूँ जो कि बेल कंपनी ने बनाया हुआ है। देखिए यहाँ आप साफ साफ देख सकते हैं बेल कंपनी का ये जो सिंबल बना हुआ है और 3055 यहाँ लिखा हुआ है। ये मेगा कंपनी 150 वाट में लगा हुआ था, ड्राइवर ट्रांजिस्टर है। हम इसी का कनेक्शन आज करके दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले समझिए कि जो जितने भी पावर ट्रांजिस्टर 3055 के रूप में यूज होते हैं या फिर ये ओरिजिनल बेल के 3773, आप देख सकते हैं P21N2N3773B5, ये B5 होना चाहिए बेल का। ये हमने 4 पीस ट्रांजिस्टर आपको दिखा रहा हूँ। ये 4 पीस ट्रांजिस्टर मिलकर 200 वाट का काम कर जाएगा। फ्रेंड्स, एक ट्रांजिस्टर तो 100 वाट से 120 वाट का कंपनी बोलती है एक लोड लेगा। ड्राइवर ट्रांजिस्टर जो ये 3055 है, इसका कनेक्शन हम Driver transformer से करने वाले हैं। इस Driver transformer की मदद से हम पावर ट्रांजिस्टर को चलाते हैं, जिसके वजह से हमें और ज़्यादा पावरफुल एम्पलीफाई होता है जो सिग्नल, उसी को हम एम्पलीफायर कहते हैं। देखिए इसमें 4 वायर एक साइड दिख रहा होगा और एक साइड 2 वायर दिख रहा होगा। तो इसके बारे में सबसे पहले आपको जानना है कि जिधर 4 वायर है और जिधर 2 वायर है, इधर सिग्नल इन करना है। ब्लैक और रेड में सिग्नल इन करना है और ब्लू, ब्लैक, ब्लैक और येलो में सिग्नल आउट लेना है। तो सबसे पहले हम इसका कनेक्शन कैसे करेंगे, आइए मैं आपको दिखा दूं। डायग्राम के मदद से मैं आपको समझाऊंगा, आप इस वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले ये दोनों ब्लू और येलो 3773 या 3055 के बेस पर जाएगा, जो कि पावर ट्रांजिस्टर को ऑन करता है। जो ये बीच वाला दोनों ब्लैक वायर है, इससे हम बाइसिंग वोल्टेज बना करके उस पर कनेक्ट करेंगे, जो 7805 से भी बना सकते हैं। इसके बाद आप देखिए जितना भी बीटी बोर्ड है, बेस ट्रेबल बोर्ड है, माइक बोर्ड है, इसमें 3 माइक है, यहाँ माइक सेक्शन और ये बेस ट्रेबल है। सबसे पहले यहाँ देखिए 4K7 preset लगा हुआ है। इस प्रीसेट से जो भी सिग्नल हमें मिलता है, हम कुछ येलो कलर के वायर से हम इस सिग्नल को दर्शाए हुए हैं। जो पीला कलर का वायर है, यहाँ से जो ड्राइव सिग्नल आउट होगा आप देख सकते हैं, वहाँ से हम पीला कलर का वायर लिए हैं और इस बोर्ड को चलाने के लिए रेड कलर से 12 वोल्ट प्लस इन होगा और यहाँ निगेटिव ग्रीन जो लगा है, माइनस या अर्थिंग या कॉमन, इसको कुछ भी बोलिए, लगा हुआ है। तो इस प्रीसेट के मदद से जो हमें सिग्नल मिलेगा और बेस ट्रेबल बन करके जो सिग्नल आएगा और उसको प्रीसेट थोड़ा सा एम्पलीफाई करेगा। इसके बाद हमें जो पीला कलर का वायर मिला है, येलो कलर का, बेस ट्रेबल बोर्ड से जो सिग्नल बनता है वो डायरेक्ट ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बेस पर कनेक्ट होगा। सबसे तो इमीटर, कलेक्टर और बेस आप पहचान सकते हैं। यहाँ से इसकी लंबाई ज़्यादा है और यहाँ से ऊपर लंबाई कम है, तो लंबाई जो कम है ऊपर रखना है और जो लंबाई ज़्यादा है उसको नीचे रखना है। और दाएं वाला पिन हमारा इमीटर हो जाएगा और बाएं वाला बेस हो जाएगा। तो देखिए जो बीटी बोर्ड से हमें सिग्नल मिल रहा है येलो कलर की वायर से प्रीसेट की मदद से जो आ रहा है उसको हम बेस पर कनेक्ट करेंगे। यहाँ मैं थोड़ा छोटा वायर यूज करता हूँ, थोड़ा वायर ये बड़ा हो गया है फ्रेंड्स। तो देखिए हमने वायर चेंज किया है और छोटा वायर लगाया है ताकि आप लोगों को साफ साफ दिखाई दे सके। इस बोर्ड को चलाने के लिए सबसे पहले ये रेड कलर का वायर जो प्लस 12 वोल्ट इन देगा और ये ब्लैक कलर का वायर है जो निगेटिव या कॉमन होगा जिसे हम माइनस बोलते हैं। बैगनी कलर का जो वायर है यहाँ से सिग्नल आउट होगा। इस माइक बोर्ड में या बेस ट्रेबल बोर्ड से जो भी सिग्नल बनेगा और बनने के बाद यहाँ आया इस बैगनी कलर का वायर ड्राइवर ट्रांजिस्टर जो कि 3055 है, इसके बेस पर यहाँ कनेक्ट हुआ है। और निगेटिव से यहाँ देखिए माइनस से एक वायर आ करके एक रेजिस्टेंस 5 ओम है, 5 वाट यहाँ से होकर के इमीटर पर आया हुआ है। ये तो कनेक्शन आप देख सकते हैं, बिल्कुल समझ सकते हैं। अब देखिए हम इसके कलेक्टर और इस ट्रांसफार्मर के कनेक्शन समझते हैं। तो जिधर 3 वायर है इसको तो हम ड्राइवर के लिए यूज करेंगे, लेकिन जिधर 2 वायर है इसका कनेक्शन कैसे करना है। जिधर ये देखिए जिधर 2 वायर है उसका एक वायर डायरेक्ट 12 वोल्ट प्लस में कनेक्ट होगा। इस बोर्ड से 12 वोल्ट प्लस जहां इन हो रहा है इस मोटे वाले वायर से, रेड कलर में जो 12 वोल्ट प्लस आ रहा है, इस 12 वोल्ट प्लस डायरेक्ट आ रहा है, देखिए driver transformer में इन हो गया और घूम करके दूसरे वायर से निकला और ड्राइवर ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पर लगा है। अब देखिए इस ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पर कनेक्शन हो गया। अब देखिए ये जो ड्राइवर सिग्नल निकल रहा है, ड्राइव सिग्नल, ये इस ट्रांजिस्टर के बेस पर लगा है और निगेटिव से कॉमन से यहाँ रेजिस्टेंस होकर के इसके इमीटर पर आया है। आप बिल्कुल साफ साफ देख सकते हैं। इस बोर्ड से सबसे पहले जो सिग्नल आया बैंगनी कलर का वायर, वह करके ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बेस पर चला गया। यहाँ बी लिखा हुआ है। निगेटिव या कॉमन जो आ रहा है, हालांकि रेजिस्टेंस इसी बोर्ड में होता है, लेकिन इस बोर्ड में से निकाल करके हमने यहाँ रखा है ताकि डायरेक्ट आप लोगों को समझ में आ जाए। ट्रांजिस्टर के इमीटर से एक रेजिस्टेंस होते हुए निगेटिव आएगा, डायरेक्ट इसमें निगेटिव इन नहीं होगा। 12 वोल्ट प्लस जो आ रहा है इस बोर्ड के लिए, वही 12 वोल्ट प्लस इस driver transformer में आ जाएगा। तो ये हुआ इसका कनेक्शन। मान लीजिए कि ये हमारा बेस ट्रेबल बोर्ड हो गया, ठीक है। इस बोर्ड में एक साइड से प्लस 12 वोल्ट इन हुआ, एक यहाँ पिन है और एक यहाँ है, जो कि कॉमन होता है, या माइनस, दोनों में से कोई भी बोलिए। ये हो गया। और यहाँ से ड्राइवर सिग्नल निकल रहा है, ये ड्राइवर सिग्नल है। मान लीजिए कॉमन हो गया 1 नंबर और ये पॉजिटिव हो गया 2 नंबर और सिग्नल हो गया 3 नंबर। जो यहाँ से सिग्नल निकल रहा है वो ट्रांजिस्टर है। मान लीजिए यहाँ पर ये है ट्रांजिस्टर 3055, एक पिन, 2 पिन और 3 पिन इसमें हो गया। ये हो गया बेस, ये हो गया कलेक्टर और ये हो गया इमीटर, ठीक है। तो ये जो निगेटिव है यहाँ से वायर जाएगा और एक रेजिस्टेंस यहाँ 5 ओम 5 वाट, ठीक है, 5 ओम 5 वाट की रेजिस्टेंस निगेटिव से होकर के इस 3055 के इमीटर पर आएगा। इस कलेक्टर को छोड़ दीजिए। अब देखिए ये जो बेस है, इस बेस को हम यहाँ से लाएंगे और डायरेक्ट जो सिग्नल ड्राइव दिया है यहाँ पर हम दे देंगे। ये सिग्नल ड्राइवर है, ये सिग्नल है जो कि बेस ट्रेबल बोर्ड से हमें मिलता है। अब देखिए यहाँ मान लीजिए कि एक ट्रांसफार्मर है और यहाँ से इसका कॉयल है, ठीक है, एक साइड कॉयल हो गया और ये दूसरे साइड का कॉयल है।
ये होता है बाइसिंग वोल्टेज के लिए, ये होता है बाइसिंग वोल्टेज, ठीक है। यहाँ 0.5 वोल्ट से 0.7 वोल्ट आना चाहिए, ठीक है। इसी से हमारा जो पावर ट्रांजिस्टर है चल जाएगा। तो ये हो गया। और ये जाए 3773 जो पावर ट्रांजिस्टर है इसके बेस पर ये जाएगा, और यहाँ भी 3773 के बेस पर ये वाला सिग्नल ट्रांसफार्मर का जाएगा। ये तीन वायर हमारा सेकेंडरी कॉइल तो पूरा हो गया। अब जो ये प्राइमरी कॉइल है, ये primary coil direct 12 volt plus से इन किया जाएगा। 12 वोल्ट पॉजिटिव है, प्राइमरी कॉइल 12 वोल्ट पॉजिटिव से जुड़ जाएगा। और ये जो दूसरा वाला वायर है यहाँ से हम इसको कलेक्टर से जोड़ दिए, ठीक है। ये कलेक्टर से जुड़ गया, 3055 ट्रांजिस्टर का कलेक्टर और 12 वोल्ट पॉजिटिव प्राइमरी कॉइल में आएगा और सेकेंडरी कॉइल में बाइसिंग वोल्टेज इस टाइप से बनता है। मैं आशा करता हूं कि आप लोग देखकर समझ गए होंगे। एक बार चलिए मैं फिर से बता दूं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ देखिए, ये प्लस 12 वोल्ट है और ये माइनस है, दोनों यहाँ ये बीटी बोर्ड है, ये बीटी बोर्ड है। इस बीटी बोर्ड में एक साइड प्लस 12 वोल्ट और कॉमन इन होता है। इसी कॉमन से हम एक 5 ओम की रेजिस्टेंस लगा करके ड्राइवर ट्रांजिस्टर, ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर है 3055, यहाँ कोई भी ट्रांजिस्टर ले सकते हैं, या तो आप यहाँ से जो सिग्नल निकल रहा है आप देख सकते हैं, ये सिग्नल आ करके ड्राइवर ट्रांजिस्टर के बेस पर लगा है डायरेक्ट, और कलेक्टर आ करके जो driver transformer है उसके एक सिरे पर लगा है और दूसरा सिरा 12 वोल्ट पॉजिटिव से गया है। और ड्राइवर ट्रांजिस्टर का इमीटर एक रेजिस्टेंस से होकर के कॉमन पर गया है। आप बिल्कुल देख सकते हैं, साफ साफ देखकर आप समझ जाइए, इमेज ले लीजिए। मैं आशा करता हूं कि मैं आप लोगों को डायग्राम से समझाने में कुछ योगदान दिया। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस टाइप का वीडियो बनाने में थोड़ा मेहनत लगता है। मैं आशा करता हूँ आपको ये बात समझ में आई होगी। आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए। कल मैं वीडियो में इसका फुल कनेक्शन और वॉइस टेस्टिंग के साथ जो आवाज़ आप बनाते हैं बेस ट्रेबल बोर्ड में, वो कैसे driver transformer आउट करता है, ये मैं दिखाने वाला हूँ। तो कल का वीडियो ज़रूर देखिएगा। तब तक अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।